हेलो दोस्तों, आपका वेलकम है हमारे Ejju Dairy Farm Bihar में। तो आज हम ट्रेनिंग के लिए निकल रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं वो आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको कहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें, like करें, दूसरे लोग को share करें, ताकि हमारे फार्म का रिलेटेड जो भी video है या मैं ट्रेनिंग के लिए जहाँ जा रहा हूँ वहाँ जो भी हम लोग को सिखाया जाएगा वो मैं पूरा कोशिश करूँगा कि मैं आपको डे टू डे आपको अपडेट दूँ कि आज का डे में क्या सिखाया गया, क्या हम लोग को बताया गया, फर्स्ट डे सेकेंड डे कैसा रहा, वो सभी चीज़ें आपको मैं अपने यानी वॉइस से मैं मैं चाहूँगा कि अपने अंदाज़ में मैं आपको बताऊँ ताकि आपको एक जानकारी मिल सके। तो चलिए आज मैं अपना फार्म पे हूँ अभी, तो फार्म की आज जानकारी आपको दे देते हैं। तो चलिए हम लोग video को शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारे फार्म में जो भी गाय अंदर थी वो सभी बाहर है और यहाँ पे हमारी रानी बछिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इधर छोटी बछिया और कुछ प्रेग्नेंट वाली हमारी बछिया न्यू जो है वो है। और ये औरंगाबाद वाली गाय अभी नहीं बिकी है जो अभी है। और ये शीतल, ये सीतामढ़ी और ये हमारी सुजीत वाली गाय। तो ये सभी गायें अभी हैं। अभी हमारे ये फार्म किसके अंदर मैं कर कर जा रहा हूँ ये सभी चीज़ें आज बात करना होगा हमें। तो ये हमारा भाई जो बकरी फार्म मेरा जो मैनेज करता है उसी हवाले मेरा अपना भाई जो है वही मैनेज करेगा यहाँ पे अभी फार्म। और भूटन भाई हो गए उसके साथ साथ में, और एक जो नए आए हैं परवेज भाई, उसी के अंदर में ये अभी फार्म चलाया जाएगा। जितना दिन तक मैं ट्रेनिंग पे रहूँगा वो लोग ही देखेंगे। तो कुछ बच्चे अभी इधर अंदर में है, यहाँ पे दोपहर का समय है, यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी बैठी हुई है खा पी कर। और बफेलो जो है हमारा यहाँ पे है भैंस। भैंस का दिन का रिकॉर्ड अगर बात कर लेते हैं तो नौ लीटर अभी रह रहा है मैक्सिमम। अभी खान पान में इसका प्रॉब्लम अभी भी है, जैसे क्या दिक्कत है कि भूसा नहीं खा रही है दाना के साथ में, दाना ऐसे खा ले रही है, भूसा बहुत कम मात्रा में खा रही है। जो भैंस को भूसा उठाना चाहिए वो अभी उठाने पे नहीं आ रही है। इसका सिर्फ और सिर्फ रीज़न ये है कि ये दूसरे जगह से यहाँ पे आई है, इसके वजह से हालात ऐसा है। और कुछ ऐसा हालात है जो व्यापार से लिया गया है, वो व्यापार लोग एक टाइम या दो टाइम का दूध छोड़ देते हैं और छोड़ने के बाद हुआ यह है कि मेला में इसका पूरा दूध निकाला गया है, जिसकी वजह से ये भैंस ठंडा गई है, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत आ रहा है और इसका टेम्परेचर जो है डाउन रह रहा है। तो ये समस्या आ रहा है इस भैंस के अंदर। एक हफ्ता अभी लग सकता है मैक्सिमम कि इसको भूख यानी खाने पीने पे आने में। तो इसके लिए घबराना नहीं है, दूध काफ़ी अच्छा है, अगर खाने लगती है भैंस तो काफ़ी शानदार दूध रहेगा। हम लोग रिकॉर्ड कर लेंगे और आपको video में दिखाएंगे। यहाँ पे बात कर लेते हैं हम लोग बकरी फार्म के। तो बकरी फार्म में भी आप देख सकते हैं कि बाहर इन लोग को अभी नहीं निकाला जा रहा है। प्रॉब्लम ये आ रहा है कि थोड़ा बाहर धान हो चुका है और धान खाने की वजह से हमारी बकरी जो है गीला लैट्रिन यानी टॉयलेट कर रही है, इसके वजह से हम लोग ने बंद कर दिया है और इसी में भूसा वगैरह दे दिया है। साफ़ सफाई का अभी काम नहीं हो पाया है, थोड़ा भूटन भाई नहीं है इसीलिए झाड़ू अभी नहीं लग पाया है सही समय पे।
तो इसकी वजह से लेट हो रहा है, सिर्फ परवेज़ भाई हैं इसमें, जो भी साफ़ सफाई का काम है उन्हीं के अंदर में है, तो वो अभी थोड़ा लेट है। इस तो बकरी फार्म में मैं शॉर्टकट में बता दूं कि ये बेनिफिट का है बिजनेस, इसमें किया जाए, लेकिन वही लोग करें जिसके पास एरिया हो ग्रीन के साथ साथ अगर इसको करेंगे, चराने का व्यवस्था अगर आपके पास रहता है तो करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट है। अगर खिलाकर सिर्फ रखेंगे तो इसमें ज़्यादा खर्चा हो सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा और आप जैसे हैसियत के मुताबिक आप अगर अच्छा हैं तो कर सकते हैं बिल्कुल। अब कुछ मैं थोड़ा सा मैं बात कर लेता हूँ। मैं ट्रेनिंग में जो है, आप लोग तो कुछ लोग मेरे बोलने से समझ गए होंगे कि मैं कहाँ जाने वाला हूँ। मैं एक्चुअली मुरादाबाद इंस्टीट्यूट जो है, जिसका हमारे भैया का चैनल पे अक्सर आप लोग देखा करते हैं, तो अभी मैं समझता हूँ कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में वहाँ पे एआई जो सेमेन का जो काम है, जो कम खर्च में अगर वहाँ पे काम किया जा रहा है मेरे मुताबिक, और एक हमारे फ्रेंड है उनके मुताबिक भी, क्योंकि वो दूसरे जगह गए हैं, उनका भी यही सलाह रहा कि आप मुरादाबाद जाएं, वहाँ का जो इंसेमिनेशन यानी जो एआई का डॉक्टर जो बनाएंगे, यानी एआई वर्कर हम लोग जो बनेंगे, तो उसमें कॉन्फिडेंस उसमें ज़्यादा हो जाएगा, उसमें कमांड आपका ज़्यादा होगा, इसलिए मुरादाबाद इज़ बेस्ट. तो वहाँ पे ही हम लोग जा रहे हैं, वहाँ पे बढ़िया सिखाया जाता है, लेकिन आने वाले दिन में हम बताएंगे पूरी अच्छे से। लेकिन हमने जो सुना है वहाँ का बढ़िया सुना है, इसी वजह से मैं भी मुरादाबाद ही ट्रेनिंग के लिए जा रहा हूँ। तीन महीने का कोर्स बोला जाता है, देखते हैं कितना दिन मैं रह कर आता हूँ। मुझे जो चीज़ें ज़रूरी होगा उसी चीज़ के लिए मैं ज़्यादा समय दूंगा और बाकी का आने वाला दिन बताएगा कि मैं कितना दिन वहाँ पे रहूँगा। तो फ़िलहाल तो तीन महीने का कोर्स है, तीन महीना से पहले या बाद में मैं आऊँ ये तो कंफर्म नहीं है। तो एआई करने का फ़ायदा क्या क्या हो सकता है, हम लोग को जो प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे क्या होता है कि सेमेन गाय को जो टाइम पे देना चाहिए, जैसे अगर सुबह हीट में आती है तो आपको शाम में या सुबह नेक्स्ट डे 24 आवर्स के बाद सेमेन लगाना है। तो होता यह है कि जब टाइम हो गया तो उसी वक्त सेमेन लगना चाहिए, और हम लोग को नहीं हो पाता है। जो डॉक्टर को कॉल करते हैं वो हो सकता है कि किसी और को समय देंगे, या हो सकता है कि आने में किसी और मतलब उनका जो भी कस्टमर होगा उसको पहले देखना ज़रूरी होगा, तो वहाँ पे चले जाएंगे, जिसकी वजह से लेट होगा, और लेट होगा तो सीमेंट डालने के बाद आपकी गाय कंसीव नहीं करेगी और वो फेल हो जाता है। इसी वजह से हर किसी को जो भी दस गाय छः गाय पशु रख रहा है वो वो इतना ज़रूर हो, एआई वर्कर ज़रूर बन जाना चाहिए उसको पहले एआई का काम उसको पहले ट्रेनिंग ले लेना चाहिए। इसी वजह से मुझे तो बहुत दिनों से जाना था, लेकिन हमारा गलती ये हुआ कि थोड़ा गाय आ गया और संभालने के लिए कोई था नहीं। लेकिन जब से परवेज़ भाई आए तो जाना तो पहले था, यानी साल से ही, एक साल से ही प्लानिंग था कि हमें ट्रेनिंग करना चाहिए, क्योंकि आज तक देखे कि हमने अभी जो डेयरी फार्म से बेनिफिट नहीं ले पाया। सिर्फ रीज़न ये था कि हमारी कभी कभी गाय परेशान हुई, कुछ गाय डैमेज हुई, तो ये सभी चीज़ों को देखने के लिए मैं ट्रेनिंग कर ले रहा हूँ ताकि हो सके उससे बेनिफिट मिल जाए।
उससे फिर हमारा जो फार्म का हैंडल करने में हो, चाहे बीमारी वगैरह में, चाहे सीमेंट डालने में, जो भी काम हो वो मैं खुद से हैंडल कर लूँ, ताकि हमारा फार्म लॉस में ना हो उसके कारण। तो ये छोटा सा जानकारी था और मैं बता दिया कि मुरादाबाद मैं training ke liye ja raha hun. तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट video के साथ। वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगा तो like से ज़रूर कर दें। Thanks for watching.